Everyone, welcome to the Allusion. और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Solar Radiation के बारे में जो हाल ही में धरती से टकराया है। जानेंगे Solar Radiation क्या है और इस बार का जो Solar Radiation है ये किस क्लास का Solar Radiation है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा एनिमोमीटर से रिगार्डिंग। यहाँ पर पूछा गया है एनिमोमीटर जो है ये किसका मापन करता है। ऑप्शन यहाँ पर आपको दिया गया है, इसमें से जो भी आपको सही उत्तर लगे आप वीडियो को पॉज करें और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें, जिसका उत्तर मैं बताऊंगा वीडियो के एंड में। यहाँ पर हुआ क्या है, देखो सूर्य पर एक बहुत बड़ा विस्फोट देखा गया 3 जुलाई। तो 3 जुलाई को जो विस्फोट हुआ इसमें बहुत ज़्यादा शक्तिशाली रेडिएशन निकला जो कि हमारे धरती तक पहुंच गया। अब ये जब हमारे धरती तक पहुंचा तो बहुत से ऐसे इलेक्ट्रिक उपकरण हैं जिसमें खराबी हो गई और इसमें रुकावट देखा गया। तो वेट, इससे पहले क्या कभी इस प्रकार का शक्तिशाली विस्फोट तूफान सूर्य पर देखा गया है? देखिए इससे पहले अठारह सौ उनसठ में एक विस्फोट देखा गया था, एक इसी प्रकार का शक्तिशाली तूफान आया था और इससे जो रेडिएशन निकला था इससे हानि हुआ था यूरोप को। और यूरोप में जो टेलीग्राफ सिस्टम है वहाँ पर पूरी तरीके से उस समय बंद हो गया था और इस रेडिएशन ने उसको पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया था। लेकिन इस बार जो ये रेडिएशन निकला है जो धरती तक पहुंचा है ये सबसे ज़्यादा प्रभावकारी रहा है अटलांटिक महासागर के क्षेत्र में। वैसे ह्यूमन बींग्स जहाँ रहते हैं, मेन कॉन्टिनेंट है, वहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रभाव नहीं रहा, ये एक सागर के पास रहा है। तो सागर कहाँ, एक तो है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट और एक है अमेरिकन कॉन्टिनेंट। तो इन दोनों कॉन्टिनेंट के बीच में जो जल भाग है उसी में ये सबसे ज़्यादा प्रभावकारी रहा है। तो यही एरिया है जहाँ पर इस रेडिएशन का प्रभाव देखा गया है। अब यहाँ पर जो ये रेडिएशन आया है ये आया है 4 साल के बाद। तो यहाँ पर एक और कंफ्यूजन करने वाली बात, यहाँ पर मैंने बताया कि ये तो रेडिएशन है, ये अठारह सौ उनसठ में ऐसा रेडिएशन देखा गया था, फिर इस बार देखा गया है, तो आप यहाँ पर बता रहे हैं 4 साल के बाद। तो देखो ऐसी बात नहीं है, सालों साल यहाँ पर इस प्रकार के विस्फोट देखे जाते हैं। हो ना हो 3 तारीख को जो विस्फोट हुआ है अगले दिन भी हो सकता है, आज हो सकता है। तो यहाँ पर कोई ऐसा निश्चित नहीं है, एक स्पॉट नहीं है। यहाँ पर बहुत सारे ऐसे स्पॉट हैं जिसमें बार-बार ऐसे विस्फोट देखे जाते हैं छोटे-छोटे। लेकिन हाँ, एक ऐसा विस्फोट जो थोड़ा सा प्रभावकारी था जो 4 साल पहले हुआ था, लेकिन इतना बड़ा शक्तिशाली विस्फोट जो हुआ ये हुआ अठारह सौ उनसठ के बाद इस बार फिर। तो यहाँ पर ये दो चीज़ है, इनको कंफ्यूज नहीं करना है। और इस प्रकार के विस्फोट में सबसे ज़्यादा दुर्लभ चीज़ जो देखी जाती है वो है मैग्नेटिक डिस्टर्बेंस। मैग्नेटिक डिस्टर्बेंस क्या होता है, जैसे आप यहाँ पर फोटो में देख सकते हैं, ये है हमारा सन, ठीक है, ये है हमारा सन और यहाँ पर मान लो एक स्पॉट है। यहाँ पर जब तूफान आया तो ये रेडिएशन को फेंका बाहर की ओर और ये गया सोलर सिस्टम के तरफ।
सोलर सिस्टम में एक प्लेनेट है अर्थ। अर्थ का एक मैग्नेटिक फील्ड है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लू लाइन जो इसमें दिया हुआ है, ये है अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड। तो ये मैग्नेटिक फील्ड हमको इस रेडिएशन से बचाता है। तो वेट, यहाँ पर मैंने बताया कि रेडिएशन से बचाता है, फिर भी सैटेलाइट को नुकसान पहुँचा। देखो, सैटेलाइट को नुकसान इसलिए पहुँचा क्योंकि बहुत सारे ऐसे सैटेलाइट हैं जो कि low earth orbit, geosynchronous, geo orbit में ये सारे प्लेस हैं। तो ये सारे ऑर्बिट जो हैं ये करीब 400 किलोमीटर ऊपर से शुरू होता है और ये जाता है 40,000 किलोमीटर तक ऊपर की ओर। तो जो सैटेलाइट यहाँ पर प्लेस है, जो सैटेलाइट इस जगह पर है, जब ये रेडिएशन यहाँ पर आएगा तो ये जो आप देख रहे हो फर्स्ट लाइन, ये है इसका पहला ग्रेविटेशनल एरिया। जब ये इसको प्रेस करेगा तो ये ग्रेविटेशनल एरिया टूट जाएगा और ये अटैक करेगा सीधा आकर इस सैटेलाइट को। हाँ, ये धरती के सरफेस तक उतना ज़्यादा पहुंच नहीं पाता, लेकिन हाँ पहुंच जाता है, ऐसा बात नहीं है कि नहीं पहुंचता। जैसे कि इस बार हम लोगों ने देखा कि ये पहुंच ही गया और अठारह सौ उनसठ में भी इस प्रकार से देखा गया कि इतना बड़ा ये विस्फोट था जिससे रेडिएशन निकला और ये पूरे यूरोप में जो टेलीग्राफ सिस्टम है उसको तबाह कर दिया। तो इस प्रकार की चीज़ यहाँ पर देखे जा सकते हैं। बहुत सारे एस्ट्रोनॉमर हैं जिनके द्वारा कहा गया कि एक्सरे फ्लेयर जो है इसके वजह से रेडियो बर्स्ट पैदा हुआ होगा और इलेक्ट्रिक करंट ज़मीन पर पैदा हुआ, जिससे कि जो उपकरण है वो सारे उपकरण में खराबी देखी गई। लेकिन हम लोग जानते हैं धरती को नुकसान हुआ है या नहीं, लेकिन उससे पहले नासा के द्वारा ये बताया गया कि इस बार का जो विस्फोट है जो सूर्य में देखा गया शनिवार के दिन, शनिवार 3 जुलाई के दिन जो देखा गया, ये जिस सन स्पॉट में हुआ है उसका नाम है A R two eight three eight. तो यहाँ पर इस प्रकार का विस्फोट देखा गया और इस विस्फोट को रखा गया है एक्स 1.5 क्लास के कैटेगरी में। एक्स कैटेगरी है जो एक शक्तिशाली कैटेगरी है और 1.5 जो इसमें दिया हुआ है ये इसकी तीव्रता है। वैसे सिर्फ एक्स ही नहीं है, यहाँ पर बहुत सारे ऐसे कैटेगरी हैं जिसमें बी है, सी है, एम है, फिर एक्स आता है। बी सबसे लोवेस्ट है, इससे थोड़ा सा अप है सी, फिर आता है एम, और सबसे हाईएस्ट रेडिएशन वाला जो बस्ट देखा जाता है, विस्फोट देखा जाता है जिसमें रेडिएशन आता है, वो है एक्स कैटेगरी। तो इस बार का जो विस्फोट देखा गया है ये एक्स कैटेगरी का विस्फोट है जो कि सबसे शक्तिशाली विस्फोट माना जाता है। अब जो आमतौर पर नुकसानदायक रेडिएशन है ये धरती तक पहुंच नहीं पाता है। ये किस लिए होता है? क्योंकि जैसे कि आपको दिखाया गया कि पृथ्वी का खुद एक ग्रेविटेशनल एरिया है, ग्रेविटेशनल एरिया जहां तक है वहां तक ये रेडिएशन पहुंच नहीं पाता है। हाँ, थोड़ा मोड़ा पहुंचता है जिसमें कि जीपीएस और बहुत सारे ऐसे संचार प्रणाली है जिनको नुकसान पहुंचता है, लेकिन हाँ, ह्यूमन बीइंग को इससे कोई भी खतरा नहीं है। इस रेडिएशन से इंसानों को किसी भी तरह का खतरा नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे परत हैं जैसे कि ओजोन परत हो गया, बहुत सारे ऐसे वायुमंडल हैं, बादल हैं, जिससे कि मान लो कोई रेडिएशन क्रॉस भी कर गया है पृथ्वी की ओर, तो ये वापस इन्हीं सभी बादलों से रिफ्लेक्ट करके वापस हो जाता है और ये इंसानों तक उतना ज़्यादा पहुंच नहीं पाता है। लेकिन सूर्य तूफान का जो असर है ये सैटेलाइट और टेलीविज़न पर बहुत ज़्यादा होता है। जैसे कि आपको बताया गया कि बहुत सारे ऐसे सैटेलाइट हैं जो जियो सिंक्रोनस, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में प्लेस हैं, उन सभी पर ये काफ़ी ज़्यादा प्रभाव डालता है, जिसमें आपको मिलेगा सैटेलाइट्स, जीपीएस नेविगेशन जैसे सैटेलाइट, मोबाइल फ़ोन जैसे सिग्नल सैटेलाइट और वैसे सैटेलाइट जो कि हम लोग डायरेक्ट टीवी को देखते हैं, उन सभी सैटेलाइटों पर ये बहुत ज़्यादा रुकावट पैदा करता है। इससे और एक चीज़ देखा जा सकता है कि जब ये रेडिएशन आता है तो पावर लाइंस कट हो जाते हैं और यहाँ पर जो पावर लाइन है इसमें जो करंट होता है इसमें काफ़ी ज़्यादा तेज़ी हो जाती है, जिससे कि ट्रांसफार्मर वगैरह ख़राब होने का डर रहता है। अब हम लोग जानते हैं Solar Radiation आखिर है क्या, क्योंकि Solar Radiation ही मेन है। तो जो Solar Radiation है ये सूर्य से आने वाला एक प्रकार का प्रकाश है, एक प्रकार का लाइट है, जिसको हम लोग कहते हैं Solar Radiation. ये सूर्य के अंदर में होने वाले फ्यूजन रिएक्शन से होती है उत्पन्न और इसमें हीलियम और हाइड्रोजन होता है। तो सूर्य के अंदर जो फ्यूजन होता है इसी से बहुत ज़्यादा Solar Radiation निकलता है और ये विस्फोट के रूप में देखा जाता है। जब एक बहुत बड़ा विस्फोट होता है उसमें बहुत सी मात्रा में उष्मा निकलती है, जिससे कि हम Solar Radiation या फिर Electromagnetic Radiation कहते हैं। इस Solar Radiation को पृथ्वी तक पहुंचने में करीब समय लगता है 8 मिनट 24 सेकंड का। तो 8 मिनट 24 सेकंड में ये सूर्य से पृथ्वी तक ट्रेवल कर जाती है और इस समय जो भी मैग्नेटिक फील्ड है इस पे असर डालती है, ये कंप्रेस्ड हो जाता है। बहुत सारे ऐसे मैग्नेटिक फील्ड है धरती के जो टूट जाता है और ये डायरेक्ट धरती तक पहुंच भी सकता है। लेकिन इस Solar Radiation में जो सबसे ज़्यादा रेडिएशन होता है वो होता है फोटोन का। अब हम लोग जानते हैं कि Solar Radiation को कितने भागों में बांटा गया। देखो, Solar Radiation को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है। एक है बीम रेडिएशन, दूसरा है डिफ्यूज रेडिएशन और तीसरा है टोटल रेडिएशन या फिर ग्लोबल रेडिएशन। बीम रेडिएशन क्या होता है? जब Solar Radiation पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में आता है तो वहां पर देखा जाता है कि बहुत सारे ऐसे रेडिएशन है जो रिफ्लेक्ट कर जाते हैं और ये वापस मुड़ जाते हैं, लेकिन कुछ भाग इस रेडिएशन का पृथ्वी पर पहुंच जाता है और जब ये पृथ्वी पर पहुंचता है तो इसी को कहते हैं बीम रेडिएशन। इसी प्रकार है आपका डिफ्यूज रेडिएशन। जब Solar Radiation पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में घुसती है तो Solar Radiation सबसे पहले ओजोन परत से होकर गुजरती है। तो ओजोन परत जो है उसमें हानिकारक रेडिएशन जैसे कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है, इसको एब्जॉर्ब कर लेती है और कुछ भाग Solar Radiation जो है वो एटमॉस्फेयर में मौजूद बादलों के द्वारा वो ऊपर की ओर रिफ्लेक्ट कर जाती है, वो धरती तक पहुंच नहीं पाती है, जिसको हम लोग कहते हैं डिफ्यूज रेडिएशन। इसके बाद आता है टोटल रेडिएशन या फिर ग्लोबल रेडिएशन।
बीम और डिफ्यूज Radiation, जब सूर्य का प्रकाश पृथ्वी के सतह पर डायरेक्ट पहुंचता है ओजोन परत और एटमॉस्फेयर से होते हुए, तो इसको हम लोग कहते हैं टोटल Radiation. तो I hope कि आप इसको तो समझ गए होंगे कि तीन Radiation कौन-कौन से हैं। तो हम लोग चलते हैं अपने प्रश्न की ओर। यहाँ पर आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया था एनिमोमीटर से रिगार्डिंग, तो इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी, पवन वेग को एनिमोमीटर से हम लोग मापते हैं। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। Thank you for listening, God bless you all.